How to deactivate your Instagram account? किस तरह से आप अपना Instagram का account temporarily जो है उसको deactivate कर सकते हो? उसके लिए सबसे पहले आप अपनी mobile पे जो है वो Instagram की application को open कर लेंगे और यहाँ right पे नीचे देखिए आपको profile icon मिलेगा यहाँ पर tap करेंगे यहाँ पे tap करने के बाद आपने क्या करना है कि आपका profile खुल जाएगा और उपर right side पे top पे देखिए आपको three lines मिल रही होंगी menu की यहाँ menu पे आप tap करोगे और यहाँ पे पहला ही link है settings का settings के links पे जो है वो हम tap करेंगे उसके बाद यहाँ पे देखिए कि यहाँ हमारे पास नीचे जो है second last link आ रहा है help का आपने क्या करना है कि help को जो है वो tap कर देना और यहाँ पे second link है help center का यहाँ पे help center पे हम tap कर देंगे और यह हमारे browser में basically इस तरह से जो है वो help center instagram का जो है वो open हो जाएगा अब जिस तरह आप सामने मेरे देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है वो उर्दू language जो है वो select हुई है जिसको आपने फॉरंस सबसे पहले जो है वो change करना है और इसको convert कर देना आपने English में English US यह आपके सामने लिखा आ रहा है इस पर आप कर देंगे उसके बाद यहाँ ऊपर करेंगे तो पहला ही जो इसमें help center में लिंक है वो आ रहा है how do I temporarily disable my Instagram account इसको जो है हम tap कर देंगे यहाँ पर tap करने के बाद हमारे पास जो next page खुलेगा वहाँ पर हमारे पास जो है वो instructions आ जाएंगी जिसमें मैं आपको बता दू के Instagram ने अभी यह कहा है कि आपने अगर अपना Instagram का account disable करना है तो उसके लिए आपको अपनी laptop या computer की screen पे जो है वो Instagram को open करना होगा तो आप य क्या करेंगे यहां नीचे लिखा हुआ Instagram.com from a mobile browser इसको जो है हम tap कर देंगे यहां पर tap करने के बाद यह देखिए हमारे पास जो है वो instructions आ रही है login to Instagram.com from mobile browser you can't temporarily disable your account from within the Instagram app यनी कि आप जो है वो Instagram एप से जो है वो यह account डिलीट नहीं कर सकेंगे तो हम जो Instagram.com पे जो है वो क्लिक कर देंगे और यह देखिए हमारा जो Instagram का account है वो इस browser में जो basically Instagram ने automatically open किया आपने help center को open करने के लिए वो mobile में हमारी Instagram की application में हमें जो है हमारी profile open कर देगा अगेन आपने वही process करना कि आपने right side पे नीचे जो है यह आपका profile icon आ रहा होगा इस पर tap करेंगे और यहां tap करने के बाद आपने next process करना है edit profile जो यह उपर लिखा आ रहा है आपने इसको एक दफ़ा tap कर देना यहां आपके सामने जो है आपकी edit profile की चीज़ें आजींगी जिसमें आप scroll down करेंगे और सबसे नीचे चले जाएंगे यहां सबसे नीचे देखिया आपको जो है यह right side पर नीचे temporarily disable my account की एक option जो है वो शो हो रही है यहां पर हम जो है इसे tap कर देंगे और यह next page basically हमसे जो है वो सारी की सारी details बता भी रहा है और हमें basically पूछ भी रहा है इसमें जो सबसे major चीज़ है हमें यहां पर पूछा जा रहा है why are you disabling your account यहां पर हमें कोई न कोई एक reason जो है इस drop down menu से देनी होगी जिसमें privacy concerns, too many ads, created a second account या कोई भी किसी किसम की भी busy की जो है too busy, too distracting की option देखे या कुछ भी इस तरह से आप basically कोई option जो है वो select कर लेंगे उसके बाद आपने to continue please enter your password यानि जो आपका instagram का password है आपने यहां पर जो है उसे enter कर देना और यहां पर जैसे ही आप जो है अपना password enter करेंगे तो यहां नीचे देखिए temporarily disable account की option जो है वो आपके पास activate हो जाएगी इसमें यह लिखा हुआ है when you press the button below your photos, comments and likes will be hidden until you reactivate your account by logging back यानिके इसका यह मतलब है कि आपका account जो है वो basically disable हो जाएगा यानिके उसमें सारी pictures जो आपकी है या comments है या likes है वो सारे के सारे जो है वो hidden हो जाएगे कोई भी उसको access नहीं कर सकेगा जैसी आप temporarily disable account पे tap करेंगे click करेंगे तो आपका account जो है वो disable हो जाएगा इसको reactivate करने का यही तरीक है कि आप जो है दुबारा से जैसी login करेंगे instagram को तो आपका account जो है वो दुबारा से reactivate हो जाएगा सो ultimately जब तक आप इसे temporarily disable रखना चाहेंगे आप रख सकते हैं उसके बाद आप जो है इसे reactivate भी कर सकते हैं अगर यह process आपको अभी क्योंके instagram जो है वो अपना process जो है वो update कर देता है तो मेरे channel को subscribe कर लीजे मैं आपको जो है जो latest method होगा वो भी बता दिया करूंगा अगर यह method जो है वो change होगा तो by the way अगर आप mobile से related या किसी किसम की gadgets जो है वो buy करना चाहते हैं इंट्रस्टेट है तो description में link दिया गया है आप कोई भी gadget वहाँ जाके जो है वो खरीद सकते हो मेरी वीडियो को like जरूर कीजेगा और मेरे channel को subscribe जरूर कीजेगा take care bye bye झाल प्रूर को